मानव इतिहास में कुछ घटनाओं ने परमानु बमों के विस्फोट जैसी अमिट छाप छोड़ी है। शान्ती के मुखोटे के पीछे विनाश और विनाश की एक भयावह सच्चाई छिपी है। परमानु बमों की विनाश कारी शक्ती चौका देने वाली है। ये हतियार मानव इतिहास में अग्वितिय उर्जा की धारा प्रभाहित करते हैं। हुरोशिमा और नागासा की परमानु युद्ध की भयावहता की याद दिलाते हैं। अगस्त 1945 में ये शहर परमानु बमों की अकलपनिय ताकत के गवाह बने और अपने पीछे वीरानी और मिराशा का परित्रिश्य छोड़ गए। परमानु विस्थोगें के मून में विखंडन और सुमिलन के सिधान्त नहीं थे। विखंडन बम परमानु नाभिक को विभाजित करते हैं जिससे भारी मात्रा में उर्जा निकलती है। दूसरी और फ्यूजन बम परमानु नाभिक को विलीन कर देते हैं जिससे विनाशकारी शक्ती और भी बढ़ जाती है। इमारतों को ढाते देखना, असहनी ये गर्मी और रेडियेसन को अपनी आखों के सामने देखना कितना भयावा होगा। ये एक बुरे सपने की तरह है, कोई दोहराता नहीं देखना चाहेगा। रेडियो धर्मी मलबे से बना फॉल आउट आसपास के क्षेत्र को ढख देता है, मिट्टी पानी और हवा को प्रदूशित करता है। नतीजों की धातक प्रकृती बिनाश की पहुँच को विस फोट क्षेत्र से कहीं आगे तक बढ़ा देती है। दुनिया भर में देशों न अंविनत परमानु परीक्षण किये हैं, जिन में से प्रत्येक मानवता की विनाश करने की ख्षमता की याद दिलाता है। फुर भी अंधेरी के बीच आशा की किरणे उभरती हैं। परमानु हत्यारों के प्रसार को रोकने के अंतरराश्ट्रिये प्रयासों ने हत्यार नि परमानु विस्खोटों की विनाशकारी वास्तविक्ता पर विचार करते हैं। आइए हम इतिहास के सबक पर ध्यान दें। आइए हम एक ऐसी दुनिया के लिए प्रयास करें। जहां परमानु युद्ध की भयावहता अतीत के इतिहास तक ही सीमित रहे।